जो रों तो बल घटे, हसी तो रामर साई, मन ही मन ही बेसूड़ना, जो गुन का ठीखाई कबीरा, जो गुन का ठीखाई कबीर जी जो बोलते हैं ये मुझ पे भी applicable था, क्यों? वो कहते हैं, जब हम रोते हैं, तो हमारा बल घट जाता है, हमारा शरीरी वीक हो जाता है, लेकिन अगर हसते हैं, तो राम मिलते हैं, हस के सामना करते हैं, किसी hardship का भी तो अच्छा होता है, नहीं तो हमारी ही सेहत पे अ तो वो कहते हैं कि जैसे अगर हम परिशान होते हैं मन ही मन साड साड रहते हैं तो घुन होता है ना जैसे दीमक लखड़ी को खा जाती है ऐसे हम भी अपने शरीर को खा जाते हैं एक मैंने बात सुनी थी किसी से कि यह जो हमारा शरीर है वो हमारे हाथ में होता है अब हम उसके लांडलोड बने या उसके टेनेंट बने किरायदार बने या उसके मालिक बने वो हमारा डिसेशन है ये शरीर हमारा है, हमें खुश रहना चाहिए तभी सेहत मन रहेंगे